Hello guys, welcome to my channel. Friends, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक ऐसी रेसिपी जो कि हम बचे हुए चावलों से बना के तैयार करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक करना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमारे चावल बच गए थे जो कि हम lunch या dinner के लिए बनाते हैं, तो चावल हमारे कभी-कभी बच जाते हैं, तो उसको मैंने मिक्सी जार में डाल के थोड़ा-थोड़ा सा पीस लिया है। इसको एक दरदरा सा पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अगर ऐसे नहीं पीसे तो उसमें एक आध चम्मच पानी डाल सकते हो। तो इसको हमने यहाँ पे दो चम्मच इसमें सूजी ऐड कर दी है। तो सूजी डालने से क्या होगा, बाइंडिंग हमारी अच्छे से हो जाएगी। और अगर आपको यहाँ पे लगता है कि ये पतला है तो आप इसमें एक दो चम्मच सूजी और डाल सकते हो। तो अभी सूजी को चावलों के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम दस पंद्रह मिनट के लिए सूजी को फूलने के लिए छोड़ देंगे, जिससे ये थोड़ा सा रेस्ट लेगी तो ये फूल जाएगी अच्छे से चावलों के साथ में। तो दस पंद्रह मिनट के लिए इसको हम रख देंगे मिक्स करके। तो ये देखिए दस पंद्रह मिनट के बाद में मैं इसको दिखा रही हूँ, सूजी और चावल हमारे अच्छे से फूल चुके हैं। तो अभी हमें इसमें क्या करना है, कुछ चीज़ें डालनी है। तो इसमें एक चम्मच भर के यहाँ पे मैं डाल दूँगी जीरा और उसके साथ में हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच नमक, क्योंकि नमक चावलों में भी है हमारे। और उसके साथ में हम यहाँ पे डालेंगे चाट मसाला एक चम्मच भर के और अभी आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे हम, इससे थोड़ा सा कलर आएगा अच्छा सा वड़ों में। और इसके साथ में हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच और थोड़ा सा डाल देंगे हम इसमें काला नमक। तो काले नमक का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और उसके साथ में आधा चम्मच से भी कम थोड़ा हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च, क्योंकि इसमें हम हरी मिर्च का भी यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे दो तीन मैं हरी मिर्च यूज़ कर रही हूँ। अगर आप हरी मिर्च का यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आप इसको स्किप कर सकते हो। और अभी साथ में डाल देंगे हम इसमें एक प्याज, तो उसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है और साथ में हरा धनिया काफ़ी सारा काट लिया है, तो उसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। और वड़ों को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए चटपटे इसमें हम डालेंगे लेमन जूस। तो यहाँ पे मैं एक नींबू का रस इसमें डाल दूँगी अच्छे से पूरा इसके अंदर। तो इससे हमारे वड़े बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होंगे। और अभी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आपके भी चावल कभी-कभी बच जाते होंगे, तो आप भी इस तरह से उसका यूज़ कर सकते हो। बचे हुए चावलों का यहाँ पे हम बहुत ही अच्छा सा snacks बनाएंगे, इसके वड़े बनाएंगे। तो आप इसको बिल्कुल भी ये देख कर नहीं बता सकते हो कि बचे हुए चावलों से हमने बना के तैयार किए हैं। और आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और ये देखिए हाथ पे हम अच्छे से जितना भी बड़ा वड़ा हमने बनाना है उसको उठाएंगे और अच्छे से गोल करेंगे और पानी में एक उंगली को हम डिप करेंगे और इस तरह से ये देखिए उंगली से हमें इसमें एक होल बना देना है बीच में। तो यहाँ पे तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो ये देखिए इस तरह से मैं सारे वड़े बना के और इसमें फ्राई कर लूँगी।
तो बड़ा जितना भी बड़ा आपने बनाना है उतना आप इसमें चावल का पोर्शन ले सकते हो। तो ये देखिए दो मिनट के बाद में हम इसको चेंज करेंगे। दो मिनट तक बिल्कुल भी इसको नहीं छूना है, क्योंकि चावल हैं वो सॉफ्ट हैं, एकदम से टूट जाएगा अगर हम इसको जल्दी से चेंज कर देंगे। तो इसको दो मिनट तक इसी तरह से एक साइड से होने देंगे पहले, फिर उसके बाद में हम इसको चेंज करेंगे। तो ये देखिए कितने बढ़िया से वड़े बन के हमारे तैयार हुए हैं। इनको कोई भी देखकर ये नहीं बता सकता है कि ये हमने बचे हुए चावलों से बना के तैयार किए हैं। फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और साथ में हरी चटनी, लाल चटनी के साथ में इसको सर्व कीजिए। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।